Hindustani bhau का मीटअप था Nagpur में, तो वहां पर पहुंचे थे Hindustani bhau. फिलहाल आपको बता दूं कि वो वहां पर Sameer Stylo से भी मिले। Nagpur की जो आन बान शान है, आ मेरी जान का, जिनका डायलॉग सबसे ज़्यादा फेमस है Sameer Stylo, उनसे भी Nagpur में मिले हैं Hindustani bhau. या फिर Sameer Stylo खुद गए थे Hindustani bhau के पास मिलने के लिए, ऐसा भी हो सकता है। आपको बता दूं इससे पहले भी Sameer Stylo Hindustani bhau से मिल चुके हैं। फिलहाल Hindustani bhau का दौरा था Nagpur के अंदर, तो वहाँ पर Hindustani bhau से जो है Sameer Stylo की मुलाकात हो गई है। फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हो जरीपटका में Nagpur में Hindustani bhau आए थे, वहाँ पर मीटअप रखा गया था Hindustani bhau का, और वहाँ पर Hindustani bhau ने कुछ बोला भी है वीडियो में, शायद आपने देखे होंगे या फिर नहीं देखे होंगे। अगर आ, आपने वीडियो तो आगे वीडियो प्ले कर दूंगा, आप ज़रूर देख लीजिए। आपको बता दूं Hindustani bhau बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रोस्ट करते हैं, आपने देखा होगा, और बहुत सारे उनके जो वीडियोज़ है, मीम्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा भी वायरल होते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
एक नंबर। जैसा Nagpur इतना खूबसूरत है, आप लोग भी इतने ही खूबसूरत है। हाँ, कड़क कड़क कड़क। रुको जरा, सबर करो। बोला ना धक्का बुक्की करने का नहीं, लाइन से आने का, लाइन से लेने का, वरना Nagpur की पब्लिक कैसा लेती है? एक नंबर। अब इसके बाद खचाखच चालू करेंगे। हाँ, नया डायलॉग। एक नंबर, एक नंबर। बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके, मनोज भाई और ओशन भाई।